असलाम उलेकुम दोस्तो आज हम बनाएंगे नान स्टिक पैन में हिनना रेसिपी हमारे इंग्रिडेंट्स टी पॉडर और शुगर हाँ दोस्तो कौन सा भी टी पॉडर यूज कर सकते हैं आप देख रहे होंगे मेरे टी पॉडर में कुछ बारिक से वाइट पीसेश दिख र अवाइलाबल थी वही यूज कर रही हूं है आपके किचन में जो टी पॉडर अवाइलाबल रहेगा वही यूज कर लीजिएगा आज की ए वीडियो मेरे सब्सक्राइबर की फर्माइश्थी के जोया दीदी आज कल जो ज्यादा ट्रेंड हो रहा है वीडियो के नान स्टि मैं भी आप लोगों के साथ आज पहली बार बना रही हूं और शेर कर रही हूं देखिए नान स्टिक पैन को मैंने वाश करके स्टॉपर रख दी अब हम पैन हीट होने के बार हमने जो दो मिक्स किये हुए इंग्रिडेंट से उसको हम डाल देंगे यहां पर आप देख पानी निकलेगा इसलिए तो अब हम इसके अंदर कुछ पानी याने वाटर एड नहीं करेंगे फ्लेम को थोड़ा हाई टू मीडियम पर रखेंगे तो देखें थोड़ी देर हम चमच हिलाने के बाद यह हमारा मिल्ट हो जाएगा तो दोस्तों आप लोगों के बहुत सारे फरमाईश के वीडियोस होते हैं तो कुछ ऐसे वीडियोस होते हैं कि मैंने भी अभी तक नहीं बनाई होती जैसे ही आप लोगों के अगर सगेशन्स हो या रिक्वाइर्मेंट्स हो के जोया दीदी ये बनाईएगा वो ट्राइ कीजिएगा तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है कि हां कुछ न्यू ट्राइ करेंगे उससे किस तरहा रिजल्ट आएगा ये देखें मिक्चर थोड़ा खरीब आ रहा है याने कुख हो रहा है हां धुआ याने स्मोक तो बहुत निकली हमारे इंग्रिडेंट्स अच्छे से कुख हो गए और ये देखें लाइट स से वाटर निकल रहा है सैडों से इस टाइम पर हम क्या करेंगे और थोड़ा पानी एड करेंगे क्यूंकि देखिए बहुत कम निकला हुआ है तो बस थोड़ा सा लाइट से हमारे मिक्चर पर इस तरहा डाल देंगे अब मैं फ्लेम को एकदम लो फ्लेम पर रख दूंगी और इसको एक दो से तीन मिनट के बाद ऐसे ही कुक होने के बाद हम फ्लेम को आफ करेंगे हां दोस्तों इस तरहा कुछ मैं न्यू रेसिपी ट्राइ करके अगर आप लोगों से शेयर करूं तो कभी कभी कुछ नेगिटिव कॉमेंट्स भी आते हैं याने नेगिटिव रेस करते हैं चाहे वो सक्सेस हो या ना हो उसका फाइनल रिजल्ट दिखा दीजिए उस हिना का स्टेन क्या सच में आएगा या नहीं तो जितने भी चाहे मेरे सब्सक्राइबर्स हो या विवर्स हो मुझे ट्रस्ट करके पुछते हैं कि उसका फाइनल रिजल्ट कैसा रहेगा तो इसलिए चाहे वो हिनना रिसीपी फ्रैंक हो या रियल हो अगर जो वाइरल हो रहा हो तो मैं भी अपने सब्सक्राइबर्स या विवर्स की फर्माईश पर ट्राइ करती हूँ चाहे उसका रिजल्स जैसे भी हो तो दोस्तो आप लोगों को भी समझ आ गया होगा के मेरा कांसेप्ट क्या है जो भी हिनना की रिसीपी रहेगी चाहे न्यू वाली हो या पुरानी वाली हो इसलिए शेयर करती हूँ क्योंके सब्सक्राइबर्स एंड विवर्स की फर्माईश होती है तो अब आजाते हैं हम वीडियो की तरफ देखें स्ट्रेंड करने के बाद एक दम प्यूर अरग जैसा लग रहा दिखने में तो चलिए अब इसका रिजल्ट कैसा आएगा हमें अपले करने के बाद ही पता चलेगा पर इसका कलर और देखने में देखें कितना प्यारा दिखरा इसका कलर तो यहाँ पर देखें लेक स्पून के खरीब मैं हेना पौडर ले रही हूँ और इसके अंदर हम एक स्पून थोड़ा सा यानि एक स्पून हम इसके अंदर मैडा याट करेंगे इन दोनों को mix करके जो हमारा निकला हुआ है अरख टी एंड शुगर से वो हम इसके अंदर mix करके paste बनाएंगे मैं यहाँ पर filter किया हुआ ट्रिबुल filter luxury हिनापॉडर यूज कर रही हूँ आपके पास organic हिनापॉडर अवैलाबुल ना हो तो भी परवा नहीं बट मार्केट से जो भी हिनापॉडर ले रहे हैं तो देख समल के लीजिएगा थोड़ा या बहुत quality वाला होना चाहिए क्योंकि हिनापॉडर अने में सबसे निमबर वन पोजिशन होता है हिनापॉडर का तो इसलिए हिनापॉडर को चूज करते वकट केरफुली से चूज कीजिएगा तो ये देखें मेरा पेस्ट रेडी हो गया है हिनापेस्ट को सेट होने के लिए थोड़ा बहुत टाइम लगता है तो मैं भी इसको एक त्री से फोर आवर्स के लिए साइड में रखूंगी इस पेस्ट को हम 2-in-1 प्याक की तरहा यूज करेंगे ठीके याने हम इसको नेल्स पर भी अपले करेंगे और हैंड्स पर भी क्यूंकि हमने इसके अंदर थोड़ा मैदा फ्लोर भी आड़ किया था और थोड़ा हेना पॉडर भी आड़ किया था ठीक है इसको हम 2-in-1 प्याक की तरहा टेस्ट करके देखेंगे हेना रेसिपीस के लिए जो भी हेना प्रोडेक्ट्स या आइल्स अगर आप लोगों को ओर्जिनल नहीं मिल रहे हैं तो आप लोग मेरे पास से भी बै कर सकते हैं अगर आप लोगों को बै करना हो तो मुझसे कांटेक्ट होने के लिए इंस्टाग्राम या फेस्बुक पर आ पा सकते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम एंड फेस्बुक की आइडी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी या एबॉट सेक्शन में भी मिल जाएगी और हाँ दोस्तो एक अहम जरूरी बात ये है कि रमजान आने वाला है तो फेस्टिवल्स आफर्स याने नेल्स मेहंदी के प्रोडेक्ट्स लाइक अरख और हिन्ना पोडर और हिन्ना के आइल्स सब कुछ आफर्स में रहेंगे तो आप लोग भी इस चांस को मिस मत कीजिएगा हाँ देखें इस तरह कवर करेंगे हाँ जी तो देखें चार घंटे हो गए इविनिंग टैम मैंने इसको प्रिपेर किया था ये देखें पेस्ट थोड़ा टाइट हो गया बट कोई बात नहीं क्यूंके हम इसको नेल्स पर भी अपले करना होता है तो मेरे दोनों हाथों पर नेज महंदी लगी हुई है तो इसलिए मैं स्किन पर लगा के देख रही हूँ यस ये देखें रिमू करने के बाद इसका स्टेन वाव अच्छा आया ना बहुत ज्यादा डार्क भी नहीं और बहुत लाइट भी नहीं मीडियम से आया हुआ है तो यह है इसका फ्रेश स्टेन इस रेशीपी को आप लोग भी ज़रूर ट्राइ कीजिएगा बट या दखे हैना पाउडर क्वाल्टी वाला होना चाहिए तभी हमें फाइनल रिजल्ट अच्छा दिखेगा ओके तो देखें स्टेन बहुत ही प्यारा आया हुआ है तो आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगी कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा हाँ हाँ दोस्तों जाने से पहले एक मिनिट के लिए रुख जाईए क्यूंकि जो नान स्टिक प्यान है लास्ट टाइम एक रेसिपी बताई तब मेरे सब्सक्राइबर ने पुछा ये क्या वाश होगी यानि पहले जैसे हम रियूस कर सकते हैं क्या हाँ इसको हम पानी में भिगा के एक घंटे के लिए साइड में रख दीजिए बस एक घंटे के बाद वाश कर लीजिए हो गया ना हमारा नान स्टिक प्यान क्लीन तो हमारे प्यान को हम फिर से किचन परपस के लिए भी और हेना रेसिपीस के लिए भी फिर से रियूस कर सकते हैं